हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं शीघ्र लिपिक संयुक्त सीधी भर्ती 2018 का जो पेपर फर्स्ट वाला है, ए सीरीज वाला जो मास्टर पेपर है, उसके जो क्वेश्चन आंसर है उन पर चर्चा करने वाले हैं। जो डाउट वाले क्वेश्चन जिन पर ऑब्जेक्शन लगाया जाना है या विद्यार्थी जिस पर लगातार ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं, तो उन सब क्वेश्चन के बारे में आज के इस वीडियो में हम चर्चा कर, करने वाले हैं। बिना किसी देरी के हम चलिए शुरुआत करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में अगर आपको किसी क्वेश्चन पर डाउट है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि उस पर ऑब्जेक्शन लगाया जा सके। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन डाउटफुल बताए जा रहे हैं उनमें अपन सबसे पहले बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीसवां हमारा जो क्वेश्चन है जिस पे डाउट बताया जा रहा है, इनमें से कौन सा भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? देखिए, इस पे ज़्यादातर विद्यार्थी जिस पे डाउट वाला क्वेश्चन बता रहे हैं, लेकिन इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन डी, चौवालीसवां राजमार्ग एन एच चौवालीस। एन एच चौवालीस यानी जो डी वाला ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर है। देखिए, आंसर की में भी डी इसको राइट माना गया है। जो पहले सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग था एन एच सेवन था, उसको अब चौवालीस कर दिया गया है, इसलिए डी इसमें राइट है। इसमें किसी प्रकार का मेरे हिसाब से कोई ऑब्जेक्शन नहीं लग सकता। चलिए और आगे के क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, निम्न में से भारत का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? देखिए, ये क्वेश्चन सीधा सा है, इस पे पता नहीं क्यों लोग ऑब्जेक्शन बता रहे हैं। जैसलमेर इसका राइट आंसर है। कुछ लोग कह रहे हैं स्थान पूछा गया है, तो जो चारों ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से सबसे जो शुष्क स्थान है वो जयपुर, सॉरी जैसलमेर ही इसका राइट आंसर है। तो जो बाईसवां क्वेश्चन है इसका बी आंसर की में भी बी माना है, तो इस पर भी किसी प्रकार का ऑब्जेक्शन नहीं लगाया जा सकता है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 54 की, यानी चौवन नंबर का हमारा ये जो क्वेश्चन है पंडित जसराज गायकी से संबंधित है। देखिए, ये जो चौवनवा क्वेश्चन है इसका राइट आंसर माना गया ऑप्शन बी, आंसर की के अकॉर्डिंग बी मेवाती, जबकि देखिए मेवाती घराना है, ये गायकी की कोई शैली नहीं है, तो आंसर की में बी माना है, जबकि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी ख्याल गायकी, यानी जो पंडित जसराज है उनका संबंध ख्याल से है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, ये राइट है। इस पे ज़रूर ऑब्जेक्शन लगाया जा सकता है। इसके लिए आपको प्रूफ मिल जाएगा, आप चाहे तो इसके लिए ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। ये हमारी जो नारायण जो हुक्मचंद जैन वाली जो पुस्तक है उसमें इसका आंसर दे रखा है, वहाँ से आप इसको प्रूफ के रूप में काम में ले सकते हैं। हिंदी ग्रंथ अकादमी की पुस्तक है, वहाँ से आप इसको काम में ले सकते हैं। तो जो चौवनवा क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, इस पे ज़रूर ऑब्जेक्शन बनता है। अब देखते हैं आगे वाले और क्वेश्चन।
Question number 65, trench commission का संबंध किससे है? तो ये भी सीधा सा क्वेश्चन है, बेंगू जो बेगू किसान आंदोलन है उससे ही ट्रेंच कमीशन का संबंध है, तो इसमें भी मेरे हिसाब से कोई ऑब्जेक्शन नहीं लगाया जा सकता। मैं वहाँ पर यही क्वेश्चन बता रहा हूँ जहाँ पर जो ज़्यादातर विद्यार्थी बता रहे हैं कि ये क्वेश्चन गलत है, ये डाउट वाला है, ये मैं वो सारे क्वेश्चन ही बता रहा हूँ। तो पैंसठवें में कोई डाउट नहीं है, ए बेगू किसान आंदोलन आंसर की के अकॉर्डिंग भी यही माना गया, यही इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 91, भौतिक परिवर्तन के लिए ऐसा नाम देने का यह कारण है कि, अब देखिए इसका जो ऑप्शन ए है, परिवर्तन केवल भौतिक गुणों में होता है, ऊर्जा का हस्तांतरण होता है, एक उत्क्रमणीय परिवर्तन है, और ऑप्शन डी यह है सभी। तो ज़्यादातर जो विद्यार्थी है इसमें ऑप्शन डी यह है सही, ये सभी सही करके आए हैं। लेकिन इसका जो आंसर की में जो उत्तर माना गया ऑप्शन ए केवल परिवर्तन भौतिक गुणों में होता है, तो आंसर की में ये माना गया है और यही सही है। देखिए भौतिक परिवर्तन करने का कारण ही यही है कि केवल जो परिवर्तन है केवल भौतिक गुणों में ही होता है, इसलिए इसका ए ऑप्शन इसका राइट है। विद्यार्थी ये कह रहे हैं कि उपयुक्त में जो सभी ये डी वाला जो ऑप्शन है ये सही है, लेकिन ये सही नहीं है, इसका ए वाला ही सही है। ये देखिए मैंने सर्च करने के बाद, काफ़ी इन पर विचार करने के बाद ये जो वास्तविकता थी वो मैंने आपके सामने रखी। अब आपको किसी भी क्वेश्चन पे डाउट है तो आप कमेंट करके बताएं, और अगर आपके पास कोई प्रूफ है तो आप अपनी इच्छा अनुसार कोई किस जिस क्वेश्चन पर आपको ऑब्जेक्शन है उस पर आप लगा सकते हैं। और ऑब्जेक्शन लगाने की जो डेट है वो आज से शुरू हो गई है और 28 तारीख लास्ट है। तो आप जिन भी क्वेश्चन पर आपको डाउट है उन पर ज़रूर आपको ऑब्जेक्शन लगाना चाहिए, क्योंकि एक एक नंबर का क्वेश्चन जो फ़र्क है हमारी कंपटीशन में पड़ता है, तो आप ज़रूर ऑब्जेक्शन लगाएं। और अगर आपको एक हिंदी में भी क्वेश्चन है जो उस पर भी ज़रूर डाउट है, वो गला रेतना वाला, जो उस पर भी आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। इसके लिए आप राजस्थान जो अपनी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड वाली पुस्तक है या राघव प्रकाश की पुस्तक से उस पर ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक प्यारा सा लाइक करें और कमेंट करके आप अपने डाउट वाले क्वेश्चन भी बता सकते हैं ताकि उस पर भी ऑब्जेक्शन लगाया जा सके। वीडियो देखने के लिए आप लिए आप सभी का धन्यवाद।